Hello friends, welcome to my YouTube channel jeevandarshan. Students, अभी तक हमने टेंसर के बारे में कुछ स्टडी कर लिया है और उस पर कुछ थियरम्स भी देखे हैं। आज जो हमारा थियरम है वह बेस्ड है mixed tensor of second order पर। आइए देखते हैं थियरम का स्टेटमेंट क्या है। थियरम कहता है the equation of transformation of component of mixed tensor of second order possesses group property, या तो कहें transitive property. Students, transitive property का मतलब होता है कि अगर ए का रिलेशन बी से है और बी का रिलेशन सी से है तो ए का रिलेशन सी से होता है। यही हमको प्रूफ करना है। बट हम यहाँ ए बी सी की जगह हम कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज करेंगे, X I, X bar I और X double bar I. So बढ़ते हैं अपने प्रूफ की तरफ। स्टूडेंट्स, हमें थियरम में कहा है mixed tensor of second order, मतलब हमको Mixed tensor लेना है सेकेंड ऑर्डर का। So let A I J be the component of a mixed tensor of second order. वहाँ पे सेकेंड ऑर्डर का है तो हमने ए आई जे को भी Mixed tensor ही लिया है सेकेंड ऑर्डर का। इसको ऑर्डर टू है क्योंकि आई और जे दो इंडेक्स यूज हुए हैं। Let A I be the component of a mixed tensor of second order in X I coordinate system. हम मानते हैं कि ए आई जे जो है वह कंपोनेंट है Mixed tensor का एक्स आई कोऑर्डिनेट सिस्टम में। हम कंसीडर करेंगे कोऑर्डिनेट का ट्रांसफॉर्मेशन। हमने कोऑर्डिनेट का ट्रांसफॉर्मेशन इस तरह से लिया है, एक्स आई जो है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है एक्स बार आई में और एक्स बार आई जो है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है एक्स डबल बार आई में। इसके करस्पॉन्डिंग जो Mixed tensor होगा वह ए आई जे जो है कन्वर्ट होगा या तो ट्रांसफॉर्म होगा ए बार आई जे में, और ए बार आई जे है वो जो वो जो उसका ट्रांसफॉर्मेशन है वो होगा ए डबल बार आई जे में। इसको हम अगर चाहें तो नेम दे सकते हैं ए, बी और इसको सी। स्टूडेंट्स, एक बात हमेशा ध्यान में रख के चलना है कि हमारा जो टारगेट है वो हमको ये दिखाना है, ए का रिलेशन बी से, बी का रिलेशन सी से, तो ए का रिलेशन भी सी से होना चाहिए। तो हम एक बार ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे एक्स आई का एक्स बार आई में और एक बार ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे एक्स बार आई का एक्स डबल बार आई में। फिर लास्ट में जो आएगा वो आएगा एक्स आई का जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा वह double sorry X double bar I में हो जाएगा और यहीं पे हमारा थियरम प्रूफ हो जाएगा। सो चलते हैं, पहला ट्रांसफॉर्मेशन एक्स आई का एक्स बार आई में करते हैं।
If xi is transformed to x bar i coordinate system, then the law of transformation, अगर xi जो है x बार आई में ट्रांसफॉर्म हो रहा है तब उसका लॉ ऑफ transformation क्या हो जाएगा। हमने यहाँ पे एल के ले लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं। A bar L K equal to A M N del X bar L upon del X M del X N upon del X K. ये लॉ ऑफ transformation होता है। इसको अगर आपको लिखना नहीं आता है तो आप पिछले वीडियो में जा करके देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने अच्छे से बताया है। तो यहाँ पे हो गया एक्स आई जब कन्वर्ट हो रहा है एक्स बार आई में, तो ये हम लॉ ऑफ transformation लिख लिए और हम इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन वन। और अगला जो transformation लेंगे वह एक्स बार आई से एक्स डबल बार आई में लेंगे, एक्स बार आई से एक्स डबल बार आई में, और यहाँ पे लिया है एक्स आई से एक्स बार आई में। If x bar I transform to x double bar I coordinate system then the law of transformation, तब उसका लॉ ऑफ transformation क्या हो जाएगा, A double bar I J equal to A L sorry A bar L K del X double bar I upon del X L del X bar K upon del X double bar J. अब हमने यहाँ पे ए एल के क्यों ऐसा लिया है, क्योंकि यहाँ पे हम इसकी वैल्यू पुट कर सकें। हम कोई भी यहाँ पे इंडेक्स लेंगे और यहाँ पे जो आएगा लॉ ऑफ transformation मैच करना चाहिए, जिससे हम इसकी वैल्यू पुट कर सकें और हम लॉ ऑफ transformation को दिखा सकें। इसको हम नाम दे देते हैं equation two. Now from equation one and two, अब हम इक्वेशन वन और टू से लेंगे। हम यहाँ पे इक्वेशन टू में इक्वेशन वन से वैल्यू को पुट करेंगे। यहाँ पे जब हम वैल्यू पुट करेंगे ए बार एल के, इसकी वैल्यू हमने पुट कर दी, और यहाँ पे del X double bar I upon del X bar L del X K upon del X double bar J. अब हम यहाँ से इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे। इस ब्रैकेट को हमने ओपन कर दिया, ए एम एन, बस इसको ब्रैकेट को ओपन किया है, कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, इसमें कुछ कैलकुलेशन नहीं करना है। बस यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ए एक्स बार एल यहाँ पे भी है और डेल एक्स बार एल यहाँ पे भी है, तो इससे ये ख़त्म। और यहाँ पे डेल एक्स बार के यहाँ पे भी है और डेल एक्स बार के यहाँ पे भी, तो ये दोनों भी आपस में ख़त्म, तो हमको मिलेगा बस इतना।
हम देख रहे हैं कि A double bar I J equals to A M N del X double bar I upon del X M del X N upon del X double bar J, हमको ये मिल गया। और यही जो है हमारा ये प्रूफ करता है कि जो लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन है mixed tensor of second order का, वह group property या तो कहें Transitive property को पॉसेस करता है। क्योंकि यहाँ पे हमने जो पहला ट्रांसफॉर्मेशन लिया था, ये ट्रांसफॉर्मेशन एक्स आई से एक्स बार आई में हुआ है, और जो दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है एक्स बार आई से एक्स डबल बार आई में हुआ है। जो तीसरा हमको मिला है वो डायरेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन मिल गया एक्स बार सॉरी एक्स आई से एक्स डबल बार आई में। तो ये यह प्रूफ करता है कि यह ट्रांजिटिविटी को होल्ड करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने एक्स आई से एक्स बार आई में और एक्स बार आई से एक्स डबल बार आई में, इसको हमने ए बी सी माना है। तो एक्स आई से एक्स बार आई में जहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वहाँ पे ए का रिलेशन बी से हो गया, जो कि हमने यहाँ पे बताया है, और यहाँ का जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ बी का रिलेशन सी से हो गया, और जो लास्ट में आया है वह ए का रिलेशन डायरेक्ट सी से, क्योंकि एक्स आई का transformation X double bar I में हो गया है। स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें हमारे चैनल से, पाते रहें ऐसे ही वीडियोस और theorems. Thank you so much, thanks for watching this video.